Good morning students, welcome to Shri Radha Vallabh academy. आज हम बेटा, मैंने आप लोगों को फर्स्ट वीडियो में हिंदी व्याकरण का फर्स्ट चैप्टर का भाषा के बारे में बताया था। अब इसका जो दूसरा पार्ट है भाषा और व्याकरण, तो अब व्याकरण के बारे में हम पढ़ेंगे और भाषा को लिखित रूप में जो हम लिखते हैं उसको क्या कहते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। पढ़ने से पहले मैंने जितना भी आपको पहले भाषा के बारे में समझाया था उसको आपने अच्छे से पढ़ा। उसमें अगर कोई दिक्कत है या कुछ भी अगर आपको डाउट्स है तो वो आप डाउट क्लास में क्लियर कर सकते हैं। इस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद मैं आपको जो बुक में जो आपका अभ्यास में जितने भी क्वेश्चन आंसर है, जैसे टिक द करेक्ट आंसर हैं, फिलअप्स हैं और भी बहुत सारे क्वेश्चन आंसर मैं आ, उसकी पीडीएफ बना के भेजूंगी। बाकी आपका tick the correct answer, right wrong, fill-ups यानी रिक्त स्थान, मैचिंग जोड़ियां, ये जो भी आपके बुक में फिल करने के लिए है उसको मैं फिल करके उसकी पिक आपको भेजूंगी, तो आप उसमें से देखकर उसको बुक को भी साथ के साथ फिल करेंगे। ओके, तो हम अब अपना इस चैप्टर का आगे का व्याख्या, मतलब आगे की जो भी बातें हैं वो मैं आपको समझाती हूँ, उसे आप ध्यान से सुनिए। अभी मैंने बताया था कि भाषा जो होती है वो मनुष्य के विचारों के आदान प्रदान करने का माध्यम है। व्यक्ति अपने विचारों और भावों को एक दूसरे तक पहुंचाते हैं, वो भाषा के माध्यम से होता है। अच्छा, हमने बोलकर जो भाषा हमने पहुंचाई तो वो तो मौखिक रूप में बातें हो गई, पहुंचा दी। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि उस बात का हमें जब हमने आपस में बात करी और उसी समय वो बात खत्म हो गई, लेकिन वो भाव और वो जो विचार हैं हम और अन्य लोगों तक पहुंचाएं जो उस समय नहीं है, उस समय प्रेजेंट नहीं है, तो उन तक वो बातें कैसे पहुंचाएंगे? या हमारे बाद हमारे भावों के और हमारे विचारों को, हमारे मन की बात और हमारे जो महापुरुष हैं या ज्ञानी पुरुष हैं जो ज्ञान की बातें करते हैं वो आज आज प्रेजेंट में है, लेकिन कल को जब नहीं रहेंगे तो आने वाली पीढ़ी को उनके विचार और भाव और उनका ज्ञान की बातें कैसे पता होंगी? तो ये आपको ये जो चीजें होती हैं उन सब बातों और विचारों को जब हम लिखित रूप में लिखकर संरक्षित कर लेते हैं तो वो होता है लिपि। लिखित रूप में जो लिखा जाता है, भाषा की जो लिखित रूप में जो लिखा जाता है उसको कहते हैं लिपि। क्या कहते हैं? लिपि। भाषा का लिखित रूप उसके ध्वनि चिन्हों से निर्मित होता है और वही ध्वनि चिन्ह ही लिपि कहलाते हैं। जैसे मौखिक ध्वनियों के लिखित रूप को प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों को हम लिपि कहते हैं। जैसे हर एक भाषा की अपनी एक लिपि होती है और हमारे यहाँ एक से अधिक भाषाएँ हैं तो उनकी लिपियाँ भी अलग अलग होंगी। जैसे तीन हिंदी, संस्कृत सॉरी हिंदी, संस्कृत, मराठी और नेपाली, ये जो चार भाषाएँ इनकी लिपि देवनागरी है। पंजाबी में गुरुमुखी लिपि है, उर्दू की फारसी है, अंग्रेजी की रोमन लिपि, यानी कि जो लिखित रूप में लिखने के लिए जिन ध्वनियों को जिन ध्वनि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उसे हम लिपि कहते हैं। और लिपि को इसकी सबकी अलग अलग है। हिंदी, संस्कृत, मराठी और नेपाली इन चार भाषाओं की लिपि एक है, लेकिन बाकी सबकी अलग है। जैसे पंजाबी की गुरमुखी है, उर्दू की फारसी है और अंग्रेजी की रोमन लिपि। ठीक है, अब देवनागरी, गुरुमुखी और रोमन लिपि लिखने का तरीका अलग है। इसमें बाईं से दाईं ओर लिखा जाता है। ये जो लिपि लिखी जाती है वो बाईं से दाईं की ओर लिखी जाती है, जबकि फारसी लिपि में बाईं से बाईं ओर लिखी जाती है। ये लिपि लिखने का तरीका है। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गया। लिपि का मतलब ये होता है कि जिस भाषा के जिस भाषा के लिखित रूप को हम लिपि कहते हैं। जो हमारी बातें हैं, जो विचार है, उसको हम कहीं भी लिखित रूप में अगर संग्रहित करते हैं तो सुरक्षित करते हैं तो उसे हम लिपि कहते हैं। ठीक है, अब अपना जो सेकंड इसका वो है व्याकरण। व्याकरण क्या होता है? व्याकरण अभी पूरा चैप्टर भाषा पे ही निर्भर, पूरा भाषा के बारे में ही है। भाषा कितने प्रकार की होती, पहले मैंने भाषा बताया, फिर भाषा कितने प्रकार की है, फिर भाषा के लिखने के चिन्हों को क्या कहते हैं, वो लिपि कहते हैं। अब भाषा को शुद्ध रूप देने के लिए हम व्याकरण का प्रयोग करते हैं। ठीक है, जैसे व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्ध रूप में बोलना, लिखना और पढ़ना सिखाता है। व्याकरण के कुछ नियम होते हैं, व्याकरण भाषा के कुछ नियम होते हैं। इनके ज्ञान के बिना किसी भी भाषा को, भाषा का जो प्रयोग है शुद्ध रूप से नहीं किया जा सकता। जैसे हम लोग कई बार होते हैं ना, आप लोग लिखने में अशुद्ध कर देते हो या बोलने में अशुद्ध करते हो तो हम कहते हैं ये गलत है। तो उसको जो हम उस भाषा को बोलने को और लिखने को जब हम शुद्ध रूप देते हैं तो वो व्याकरण के माध्यम से देते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल उदाहरण देती हूँ, क्या तुम मुंबई में रहता है?
अब देखो उसमें आ, क्या तुम मुंबई में रहता है? तो मुंबई में रहता और आप देखो इसको बोलने में कितना अलग अटपटा नहीं लग रहा या शुद्ध है। इसमें जो सही वाक्य है, क्या तुम मुंबई में रहते हो? उसका बहन आया है। अब देखो उसका बहन बहन स्त्रीलिंग शब्द है और आया है वो अपना पुल्लिंग हो गया, किसी मतलब पुरुष के लिए बोल रहे हैं। अब इसको जब हम शुद्ध करेंगे तो इसका होगा उसकी बहन आई है। बहन स्त्रीलिंग है और आई जो हमने शब्द लगाया वो स्त्रीलिंग में। तो इसी तरह से जो वाक्यों के बोलने में या लिखने में जो अशुद्धि होती है, उस अशुद्धि को जब हम शुद्ध करते हैं तो वो व्याकरण के भाषा, व्याकरण के माध्यम से करते हैं। ठीक है? अब व्याकरण के तीन अंग होते हैं मतलब तीन पार्ट होते हैं, व्याकरण के वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। आप लोगों को ये भी पता है कि जो भाषा का निर्माण होता है, वर्ण, वर्णों से शब्द, शब्द से वाक्य। तो इसमें वर्णों के आकार, वर्ण कितना, उसका आकार, उच्चारण, उच्चारण मतलब बोलना, और उसका वर्गीकरण, संधि यानी कि वर्णों को मिलाना, ये सब पे जहां विचार किया जाता है वो होता है वर्ण विचार। शब्द विचार में शब्दों के भेद, व्युत्पत्ति, उसकी रचना आदि पे जहां विचार किया जाता है वो होता है शब्द विचार। और वाक्य विचार जहां पर वाक्यों के भेद, वाक्यों का स्वरूप यानी उसका रूप, उसका विश्लेषण, उसका संश्लेषण जहां पर विचार किया जाता है वहां पर वाक्य विचार, यानी कि व्याकरण के नियम हैं जिसके आधार पर हम वाक्य, उसको भाषा को शुद्ध करते हैं। और वो तीन अंग जो अंग हैं उन तीनों के माध्यम से हमारी वाक जो भाषा है वो शुद्ध होती है। पहले वर्णों पे विचार करें, फिर शब्दों पे विचार करें, फिर वाक्यों पे विचार करें, तब हमारी शुद्ध भाषा का निर्माण होता है। तो आज हमने लिपि और व्याकरण के बारे में, अब इस पाठ का पूरा सार क्या है, पूरा जो सारांश है, सबसे पहले भाषा क्या है। भाषा हमारे मतलब मनुष्य के विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है। भाषा दो प्रकार की बताई थी, मौखिक और लिखित। जो मुख से बोली जाती है वो मौखिक, और उसी भाषा को जब हम लिखित रूप में लिखते हैं वो लिखित। ठीक है। अब इसके बाद भाषाएं मैंने बहुत सारी बताई हैं। भाषाओं को जहां पर हम लिखित रूप में लिखते हैं वो होता है लिपि, और लिपि सबकी अलग अलग है, केवल चार भाषाओं की लिपि एक है।
इसके बाद भाषा को शुद्ध करने का तरीका, यानी भाषा को जब हम शुद्ध करते हैं वो व्याकरण के माध्यम से शुद्ध करते हैं। तो व्याकरण जो होती है वो हमारी भाषा को शुद्ध रूप करती है। वो तीन अंग हैं उसके व्याकरण के, वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। यानी कि जो भाषा का शुद्ध रूप इन तीनों से अंगों से होकर होता है। पहले वर्णों पे विचार करना है, फिर शब्दों पे विचार करना है, फिर वाक्यों पे विचार करना है, तब हमारी भाषा का शुद्ध रूप हमारे सामने आता है। तो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर समझाया, भाषा और व्याकरण। अब आप इसको अच्छे से रीड करिए, उसको पढ़िए। पढ़ने के बाद कोशिश कीजिए कि आप जो इसके पीछे टिक द करेक्ट आंसर दिए गए हैं, फिलअप्स दिए गए हैं, ट्रू फॉल्स दिए गए हैं, वो चैप्टर के अंदर से ही हैं। कोशिश करो। उसके बाद नेक्स्ट डे मैं आपको उसके फिल करे हुए पेजेस भेजूंगी, उसकी पिक भेजूंगी, उसमें से आप टैली करना करेक्ट हैं कि अनकरेक्ट हैं। अगर मतलब गलत है तो उसको सही कीजिएगा और सही है तो उसको आप अच्छे से लिखे रहने दीजिए। ठीक है, इसके बाद जो इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर हैं वो मैं लिखकर आपको पीडीएफ बनाकर भेजूंगी। व्याकरण की आप अलग कॉपी बनाना, ज़्यादा मोटी नहीं व्याकरण की, क्योंकि इसमें जो आपके बुक में फिल करना है वो बुक में ही चेक करूंगी और केवल क्वेश्चन आंसर जो हैं वो आपके कॉपी में बनेंगे। तो आप कॉपी में एकदम नीट एंड क्लीन, बिल्कुल साफ लिख के, साफ और स्वच्छ तरीके से लिखकर उस क्वेश्चन आंसर को नोट डाउन करेंगे। Okay, thank you.